नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। दोस्तों, मैं करुणा ये वीडियो लेकर आई हूँ class12th के PAINTING वाले स्टूडेंट्स के लिए और इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं समकालीन आधुनिक भारतीय कलाकारों के चित्र। तो दोस्तों, यहाँ पे मैं एक चीज़ आप लोगों को क्लियर कर दूँ, वो है समकालीन और आधुनिक। इसके अंदर थोड़ा सा हमारा डिफरेंस होता है। हम समकालीन किसे कहेंगे? तो दोस्तों, समकालीन है वो चीज़ जो हमारे समय के साथ साथ चल रही हैं। जैसे अभी हम भी हैं और हमारे साथ ही साथ कुछ कलाकार अपने फील्ड में प्रयोग कर रहे हैं, नए तरीके से चित्र बना रहे हैं, तो वो कहलाएंगे समकालीन, यानी हमारे कालीन चित्रकार या मूर्तिकार या फिर गायक या फिर नृत्यांगनाएं, है ना। लेकिन जो इस समकालीन में कुछ इस तरह के आर्टिस्ट भी आ जाएंगे जो अभी कुछ जल्दी ही समय में गुजरे हैं, यानी जो बहुत ज़्यादा पुराने नहीं हैं, जो जा चुके हैं अभी जल्दी में ही, और या फिर जो अभी भी काम कर रहे हैं। ये चीज़ कहलाएगी समकालीन, जिसको हम कंटेम्प्रेरी बोल देते हैं इंग्लिश में। दूसरा वर्ड है दोस्तों यहाँ पे आधुनिक। आधुनिक जिसको हम बोल देते हैं मॉडर्न, ठीक है। आधुनिक काल कला के क्षेत्र में शुरू हो जाता है बंगाल शैली से, यानी कि लगभग 20वीं शताब्दी से, ठीक है। बाकी आप हिस्ट्री में पढ़ते हो तो किसी क्षेत्र में आधुनिक काल 18वीं शताब्दी से आया, किसी में 16वीं शताब्दी से आया, लेकिन हमारी PAINTING में आधुनिक हम हुए कब? 20वीं शताब्दी में बंगाल शैली से। तो यहाँ पर हम कुछ तो आधुनिक कलाकारों को पढ़ेंगे और कुछ समकालीन कलाकारों को पढ़ेंगे, उनको जानेंगे और उनके चित्रों को भी जानेंगे। सबसे पहला चित्र दोस्तों जो आपके सिलेबस में यहाँ पे दिया हुआ है वो है राम समुद्र का मान मर्दन करते हुए। तो दोस्तों इस चित्र का नाम है समुद्र, राम समुद्र का मान मर्दन करते हुए, या फिर समुद्र का गर्व चूर्ण करते हुए श्री राम, या फिर मतलब एक तरह से मद मर्दन का मतलब होता है अभिमान तोड़ते हुए। तो इस चित्र को आप पहचान लेना अगर इसके थोड़े से वर्ड ऊपर नीचे जा रहे होंगे तो। और दोस्तों इसके चित्रकार हैं raja_ravi_verma, इनके बारे में अभी हम बात करेंगे। और ये आधुनिक काल के चित्रकार हैं। इन्होंने इस चित्र को कैनवास पर तेल रंग से बनाया है और जब 19वीं शताब्दी लगभग खत्म हो रही थी उस वक्त इन्होंने इस चित्र को बनाया है और ये चित्र वर्तमान में चित्रशाला मैसूर कर्नाटक में सुरक्षित है। दोस्तों सबसे पहले मैं आ जा रही हूँ संग्रह पर। तो इससे पहले हमने जितने भी चित्र लगभग आपके, चाहे फर्स्ट टर्म की बात हो चाहे सेकंड टर्म की बात हो, जितने भी चित्र हम पढ़ रहे हैं वो राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में रखे हुए हैं। सिर्फ एक ये चित्र निकल कर आया है जो आपका कर्नाटक में मैसूर के चित्रशाला में रखा हुआ है। इसके अतिरिक्त एक चित्र और आएगा जिसको हम आगे पढ़ेंगे, जो आपका राष्ट्रीय संग्रहालय से अलग रखा हुआ है। अदरवाइज आपके सिलेबस में जितने भी चित्र हैं, जितनी भी पेंटिंग्स हैं, मूर्तियां हैं या छापाकार छापा चित्र ही क्यों ना है, वो सभी के सभी राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में रखे हुए हैं। दूसरी चीज़ मैं यहाँ पर आपको बताऊंगी कि 19वीं शताब्दी उत्तरार्ध क्या है। तो दोस्तों 19वीं शताब्दी क्या होगी, तो आप में से बहुत सारे लोग सोचेंगे कि 1920, 1925, 30 ये वाला समय 19वीं शताब्दी का होगा। तो दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा मैं आपको करेक्ट करूंगी कि 19वीं शताब्दी 1900 करके नहीं होगी, 1800 करके होगी। 1850, 1860, 1825 ये सारी चीज़ें 19वीं शताब्दी के अंतर्गत आएंगी। जैसे कि हम बोलते हैं कि हम 21वीं सदी में हैं, तो 21वीं सदी में हैं तो हमारा जो सन जो चल रहा है अभी वो चल रहा है क्या, 2022, तो 20 है, है ना, और 20 से ऊपर की काउंटिंग हम कर रहे हैं, इस वजह से हम 21वीं सदी में हैं। तो ये चित्र बना है 19वीं शताब्दी का उत्तरार्ध, यानी कि 1875 के बाद के समय पे। अब ये माध्यम है दोस्तों कैनवास पर तेल रंग, इसके बारे में भी मैं थोड़ी सी बात करूंगी। तो अधिकतर जो चित्र बने हुए हैं वो या तो हैंडमेड शीट पर बने हुए हैं या कागज़ पर बने हुए हैं, लेकिन ये चित्र बना हुआ है कैनवास पे। कैनवास क्या होता है, कागज़ की अपेक्षा थोड़ा सा मोटा होता है और उस पर बना हुआ है ये तेल रंगों से। अभी तक हमने जितने भी आर्टिस्ट पढ़े, जितनी भी लघु चित्र शैलियाँ पढ़ी, सभी के अंदर हम कौन सा या कलाकारों ने कौन सा रंग प्रयोग में लाया, वाटर कलर प्रयोग में लाया। फिर चाहे उन्होंने उसको अलग तरीके से यूज़ किया हो, जैसे टेम्परा पद्धति में कर लिया या वॉश पद्धति में कर लिया, लेकिन यहाँ पर raja_ravi_verma एक ऐसे कलाकार हैं जिन्होंने तेल रंग से चित्र बनाए। ये आ, इंडिया के पहले ऐसे आर्टिस्ट हैं raja_ravi_verma जिन्होंने तेल रंगों का प्रयोग किया। तेल रंगों का प्रयोग इससे पहले होता था, लेकिन कहाँ होता था, पश्चिमी सभ्यता में। तो इन्होंने पश्चिमी सभ्यता का अनुकरण करके तेल रंगों का प्रयोग अपनी चित्रकला में किया। आधुनिक वर्ड दोस्तों मैं आपको बता चुकी हूँ, ठीक है। अब है raja_ravi_verma. raja_ravi_verma के बारे में हम बहुत अच्छे से जानेंगे जब हम raja_ravi_verma को पढ़ेंगे। अभी हम उनके चित्र को पढ़ रहे हैं राम समुद्र का मनमर्दन करते हुए। तो दोस्तों जहाँ तक मुझे याद है आप सभी को एक वो वाली कहानी याद होगी, अगर आप कभी, आपने कभी रामायण को पढ़ा है या अपने घर में सुना है या टीवी पर आती है तब आपने देखा होगा। तो उसके अंदर एक ऐसी घटना है जिसके अंदर जब श्री राम जाते हैं लंका जाना होता है उन्हें तो रास्ते में बड़ा सा समुद्र होता है, तो उनका ये होता है कि अभी हम सारे सेना के साथ उस पार कैसे जाएंगे। तो उस वक्त वो प्रार्थना करते हैं समुद्र से कि वो उनको मार्ग दे दे, लेकिन आ, समुद्र नहीं देता। देखो समुद्र का इतना ही बड़ा अस्तित्व है, उसके पास इतनी सारी चीज़ें हैं, वो अगर एक बार उसकी लहरों में आ, मतलब उत्थान आ जाए, है ना, थोड़ा वेग से वो बहने लगे तो वो तो सारा जलमग्न हो जाएगा। तो उस चीज़ का अभिमान समुद्र को अपने ऊपर था। इसके अतिरिक्त उसके अंदर इतनी ही सारी धन संपदा, इतने सारे जीवों का पालन पोषण समुद्र कर रहा होता है, तो वो बहुत ज़्यादा अभिमानी था। तो वो ऐसे प्रार्थना को सुन करके वो नहीं आता है। तो क्या होता है कि फिर श्री राम बोलते हैं कि जाना तो है ही, तो उनको जब प्रार्थना को इग्नोर कर दिया समुद्र ने, तो श्री राम को थोड़ा सा क्रोध आ जाता है और वो क्रोध में कहते हैं तो फिर ठीक है, मार्ग तो मुझे चाहिए ही। तो वो अपना धनुष उठा लेते हैं और उस धनुष पे बाण चढ़ा देते हैं और बोलते हैं ठीक है, तो अब मैं इस धनुष से तुम्हारा अस्तित्व ही ख़त्म कर देता हूँ, जिस पे तुम्हें इतना घमंड है, मतलब तुम्हारे सारे जल को ही मैं सुखा देता हूँ। तो ऐसा जब वो समुद्र देव सुनते हैं तो क्या होता है कि वो एकदम से निकल आते हैं और क्षमा याचना करने लगते हैं, प्रार्थना करते हैं कि आ, क्या नाम है, नहीं आप ऐसा ना करें और मैं मार्ग देता हूँ। तो फिर आ, साथ में इस चित्र को अगर आप देखोगे तो यहाँ पर एक पुरुष आकृति है जो श्री राम की तरह यहाँ पे चित्रित की है चित्रकार ने, जो पास ही समुद्र के पास ही शिलाओं पर खड़े हैं। सफ़ेद रंग की धोती उन्होंने पहनी हुई है, उनके सीधे हाथ में बाण और उल्टे हाथ में धनुष भी यहाँ पर चित्रकार ने दिखाया है। बहुत ही यथार्थवादी चित्र यहाँ पर चित्रकार ने बनाया है, मतलब लाइट एंड डार्क भी उन्होंने दिखाया है, साथ ही साथ समुद्र में जो लहरें हैं उन लहरों को भी दिखाया है। पास वाली जो लहरें हैं उनको उसने सफ़ेद दूधिया रंग से लगभग दिखाया है और पीछे समुद्र देव की आकृति को दिखाया है जो ऐसा ना करने के लिए मना कर रही है। उसके साथ ही साथ दो महिलाएं आकृति भी हैं जो माना जा सकता है कि वो समुद्र देव की पत्नियां रही होंगी। इसके साथ ही साथ आकाश से एक बिजली भी उन्होंने गिरती हुई दिखाई है, वो भी उन्होंने मतलब डार्क कलर से, डार्क कलर का मतलब आसमान उन्होंने दिखाया है और उसके ऊपर उस बिजली को सफ़ेद रंग से दिखाया है। तो चित्र के अंदर छाया और प्रकाश मतलब लाइट एंड डार्क भी उन्होंने दिखाया है। और दोस्तों ये जो छाया प्रकाश दिखाने की टेक्निक है, तेल रंग से चित्र में कलर करने की टेक्निक है, ये पश्चिमी सभ्यता में ऐसा होता था। तो इस कारण से raja_ravi_verma जो चित्रकार हैं हमारे, उनको ये कहा जाता है कि वो पश्चिमी कला से प्रभावित थे, लेकिन उनको जो उनके जो चित्रों के विषय थे वो भारतीय ही थे। भारतीय मतलब भारत में हुई घटनाओं पर आधारित, भारत की पौराणिक कथाओं पर आधारित। यहाँ पर एक वर्ड आया है पौराणिक, मैं पौराणिक शब्द भी यहाँ पे आपको एक्सप्लेन करना चाहूँगी।
पौराणिक होता है हमारे धर्म ग्रंथों पर या पुरानी कथाओं या कथानकों पर आधारित जो चित्र बनाए गए हैं उनको हम पौराणिक चित्र कहते हैं। और भारत के प्रथम पौराणिक चित्रकार थे राजा रवि वर्मा। हम आज की डेट में जो देवी देवता को देखते हैं कि जिस स्वरूप में हम उनको देखते हैं तो क्या देखते हैं, चाहे वो माता लक्ष्मी है, चाहे वो पार्वती जी हैं या वो सरस्वती माता हैं, उन्होंने क्या पहना हुआ है, साउथ की कांजीवरम साड़ी। तो उनको ये रूप किसने प्रदान किया, वो रूप प्रदान करने वाले आर्टिस्ट थे राजा रवि वर्मा। क्योंकि ये खुद साउथ के थे तो वहाँ का जो पहनावा है उसी पहनावे में इन्होंने हमारे देवी और देवताओं को चित्रित किया। फिर चाहे हम विष्णु जी को ले लेते हैं तो विष्णु जी की भी जो धोती होती है वो भी साउथ इंडियन ही होती है, मतलब सिल्क की ही होती है। क्यों, वहाँ पर सिल्क पहनने का प्रावधान अधिक है। तो राजा रवि वर्मा भारत के पहले ऐसे पौराणिक चित्रकार थे जिन्होंने हमारे हिंदू देवी देवताओं को चित्रित किया और घर घर तक पहुंचाया। अभी हम बात कर रहे थे इस चित्र के बारे में, तो इस चित्र का थोड़ी सी डिटेलिंग जो यहाँ पर इसमें दी गई है इसको भी हम देख लेते हैं। तो 19वीं शताब्दी के अंत में दोस्तों ये चित्र बना है, तेलिया रंग से कैनवास पर बना है, मैं बता चुकी हूँ। वाल्मीकि रामायण से इस कथानक को उठाया गया है। इसके अंदर श्री राम को समुद्र का मन मर्दन यानी कि अभिमान का मर्दन यानी कि गर्व को नष्ट करते हुए दिखाया गया है। रामायण के एक प्रसंग में श्री राम अपनी वानर सेना के साथ लंका जाने की तैयारी करते हैं ताकि रावण के चंगुल से सीता जी को छुटाया जा सके, परंतु विशाल समुद्र ने उनका मार्ग अवरुद्ध कर रखा है। अवरुद्ध मतलब रोक रखा है। श्री राम समुद्र से मांग दे, मार्ग देने की प्रार्थना करते हैं, परंतु समुद्र उन पर समुद्र पर उनकी प्रार्थना का कोई असर नहीं होता। तो राम क्रोधित होकर अपना धनुष उठा लेते हैं और समुद्र को समूल नष्ट करने की चेतावनी देते हैं। राजा रवि वर्मा का चितेरा मन इस पल को आकार देता है, यानी कि इस कथानक को चित्रित करता है, जिसके अंदर श्री राम को समुद्र के किनारे पर एक शिला पर क्रोधित मुद्रा में बाएं हाथ में धनुष व दाहिने हाथ में तीर पकड़े हुए चित्रित किया है। उनके वस्त्रों से पवन के बहने का, समुद्र के पास बहुत तेज तेज हवाएं चलती हैं और उस हवाओं को उन्होंने दिखाया है उनके उड़ते हुए वस्त्रों के साथ। दूसरा है समुद्र के किनारे की ओर तेजी से आगे बढ़ती हुई लहरें शिलाओं से टकराकर सफेद दूध की तरह बिखरती हुई दिखाई पड़ती हैं। दूर की लहरों के बीच तीन मानव आकृतियां दिखाई गई हैं। मध्य में बड़ी आकृति समुद्र देव की है, जो दोनों हाथ ऊपर उठाए मानो श्री राम को ऐसा ना करने की प्रार्थना कर रही हो।
जबकि अन्य दो छोटी आकृतियां जलचरों की और देवताओं की हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर एक्सप्लेनेशन है कि छोटी आकृतियां या तो जलचरों की हैं या देवताओं की हैं, लेकिन अगर हम इस चित्र को ध्यान से देखते हैं तो वो दो आकृतियां महिला आकृति जैसी प्रतीत होती हैं दूर से देखने पर, तो जिसमें कि एक महिला आकृति का साड़ी का पल्लू भी हमको दिख रहा है, तो बीच में एक पुरुष आकृति है, तो ऐसा माना जा सकता है कि वो महिलाएं आकृति समुद्र देव की पत्नियां हैं। लेकिन अगर हम सिर्फ इतना भी लिख कर आते हैं कि दो छोटी आकृति दिख रही हैं, वो देवता भी हो सकते हैं या जलचर भी हो सकते हैं, तो दोस्तों इनमें से आप कुछ भी लिखते हैं आपके मार्क्स नहीं कटेंगे। आगे देख लेते हैं, तो वो जो आकृति है वो अपने जीवों की रक्षा के लिए श्री राम जी से क्षमा याचना कर रहे हैं। पृष्ठभूमि में गहरे रंगों के मिश्रण से आकाश को दिखाया गया है, जिसके मध्य में आकाशीय बिजली की चमक दिखाई गई है। इस चित्र में रंगों को इतनी सौम्यता यानी कि नाजुकता से भरा गया है कि किसी का भी ध्यान ये चित्र अपनी ओर आकर्षित करने में सक्षम है। इस चित्र में यूरोपीय शैली के गुण, प्रकाश, छाया का प्रदर्शन किया गया है। रेखा चित्र में लयात्मकता का भी आभास यहाँ पर होता है। दोस्तों एक वर्ड आया था यथार्थवाद। मैं आपको यहाँ पे यथार्थवाद के बारे में भी थोड़ा सा बताना चाहूँगी कि यथार्थवाद क्या है। जो जैसा है उसको ऐसा ही चित्रित करना यथार्थवाद कहलाता है। किसी वस्तु को या व्यक्ति को किसी एक जगह पर बिठाया या खड़ा किया जाए और सूर्य का प्रकाश उस पर पड़ रहा हो तो आप ध्यान से देखिएगा कि सूर्य का प्रकाश दोनों तरफ बराबर नहीं पड़ता, किसी एक साइड ज़्यादा पड़ता है और दूसरी साइड कम पड़ता है। हमारा शरीर के एक हिस्से पर प्रकाश ज़्यादा पड़ेगा और दूसरे पर कम पड़ेगा, और हमारे शरीर को उसी प्रकाश की उपस्थिति में चित्रित करना, मतलब जहाँ पर प्रकाश ज़्यादा है ज़्यादा दिखाना और जहाँ पर कम है कम दिखाना ही यथार्थवाद है। अगर किसी व्यक्ति के एक आंख पर चोट लगी हुई है और पट्टी बंधी हुई है तो उस पट्टी के साथ ही उस व्यक्ति को चित्रित करना यथार्थवाद कहलाएगा, जो कि पश्चिमी कला की देन है। हमारी भारतीय कला में या परंपरावादी कला में क्या होता है, सामने क्या है उस चीज़ को छोड़ करके वो चित्र सुंदर कैसे लग सकता है उसका प्रयास किया जाता है और प्रतीकात्मक चित्र बनाए जाते थे। यथार्थवाद के साथ समय के साथ क्या हुआ, जैसे ही कैमरे का आविष्कार हुआ और कैमरा अस्तित्व में आया, वैसे ही यथार्थवादी जो अंकन है वो कम हो गया। फिर क्या, चित्रकारों ने अपनी कला में और बहुत से प्रभाव या चेंजेस किए जिसको हम आगे अपना पढ़ेंगे।
अब जी दोस्तों, तो अब बात कर लेते हैं raja_ravi_verma के बारे में। तो raja_ravi_verma का जन्म 1848 को केरल के किलीमनूर में हुआ था। दोस्तों केरल साउथ में पड़ता है और साउथ में केरल के अंदर एक जगह है किलीमनूर, जहां पर raja_ravi_verma का जन्म एक बड़े राजसी परिवार में हुआ था। raja_ravi_verma का आरंभ से ही चित्रकला में बहुत गहन रुचि थी और इसकी आरंभिक शिक्षा उन्होंने अपने चाचा जी से ली थी, जिनका नाम था राज वर्मा। इसके बाद उन्होंने इंटरेस्ट दिखाया पश्चिमी कला में और तेलीय चित्रकारी में, तो इसकी शिक्षा ली उन्होंने डच चित्रकार थियोडोर जेनसन से, क्योंकि जो तेल चित्रकारी थी वो इंडिया में नहीं होती थी, बाहर होती थी, तो ये उन्हें बाहर के कलाकार से सीखना पड़ा। दोस्तों बात कर लेते हैं त्रावणकोर के राज दरबार की। तो दोस्तों raja_ravi_verma के परिवार के लोगों का त्रावणकोर राज दरबार में अच्छा आना जाना था, उनके संबंध थे इस राज दरबार से। तो raja_ravi_verma ने अपने बहुत से चित्र त्रावणकोर में राज दरबार में उपहार में दिए हैं और उनके कहने पर बनाए हैं, जिस पर उन्हें बहुत सारे पुरस्कार भी त्रावणकोर के सम्राट के द्वारा दिए गए हैं। मैं raja_ravi_verma के बारे में आपको बता चुकी हूँ कि ये भारत के पहले तेल चित्रकार थे। इनको भारत का रेम्ब्रा नाम से भी आ, कहा जाता है, यानी भारत का रेम्ब्रा कहा जाता है raja_ravi_verma जी को। और ये पहले भारतीय चित्रकार थे जिन्होंने पश्चिमी सभ्यता पर प्रकाश, छाया में प्रकाश का प्रयोग करके तेल रंगों से चित्र बनाए थे। इनके बारे में थोड़ा सा हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो इन्होंने भारतीय विषय वस्तुओं को ही चित्रित किया, लेकिन यूरोपियन शैली में ही चित्रित किया। और यूरोपियन शैली, मैं जो बार-बार वर्ड बोल रही हूँ कि पाश्चात्य कला, पाश्चात्य कला यूरोप में ही होती थी, इस कारण इस चीज़ को यूरोपीय शैली भी कहा जाता है। raja_ravi_verma के जो चित्र थे वो महाकाव्यों और पुराणों पर आधारित थे। उनकी चित्रकला के विशिष्ट तत्वों के संयोजन से भारतीय कला को नए आयाम उन्होंने दिए। उन्होंने स्त्रियों पर आधारित चित्रकला को जन्म दिया। उन्होंने अपने मुख्य पात्र जो चित्रों के लिए रखे वो थे सीता, शकुंतला तथा अन्य महिला पात्र। दक्षिण भारतीय स्त्रियों के रंग रूप व सज्जा को आदर्श मानकर उन्होंने चित्रण किया। उनके बनाए गए चित्रों में चंचलता की कमी और एक ठहराव नजर आता है। रंगों की अधिकता चित्रों को बोझल व नीरस बताते जान पड़ते हैं। इसके बावजूद भी वे उस युग के एक महान चित्रकार थे। raja_ravi_verma की प्रमुख कृतियां हैं श्री कृष्ण, हरिश्चंद्र, सुकेसी, रावण जटायु, इंद्रजीत पर विजय, भारतीय फल विक्रेता। दोस्तों ये सभी चित्र तेल चित्र हैं। इसके अतिरिक्त दोस्तों मैं आपको raja_ravi_verma के जीवन की एक महत्वपूर्ण घटना के बारे में यहाँ पर ज़रूर बताऊंगी, क्योंकि हम किसी आर्टिस्ट को तभी समझ सकते हैं जब हम उनके बारे में थोड़ा सा जानते हों।
तो दोस्तों, एक लिथोग्राफी प्रेस होती है। आगे जब हम छापा चित्रकारों को पढ़ेंगे तो वहाँ पर इसका जिक्र आएगा कि लिथोग्राफ क्या होता है। तो वो एक प्रिंटिंग प्रेस हुआ करती थी पुराने टाइम पे। तो सबसे पहले उस प्रिंटिंग प्रेस की जो स्थापना करी थी वो raja_ravi_verma ने की थी। दोस्तों, raja_ravi_verma उस समय के बहुत बड़े कलाकारों में से एक थे, या कहा जाए कि सबसे बड़े कलाकार थे। क्यों? क्योंकि उनके विषय क्या थे? भारतीय पौराणिक चित्र। और हर किसी को अपने देवी देवताओं को घर में सजाने का एक मौका दिया raja_ravi_verma ने। तो उनके चित्र इतने महंगे बिकते थे कि एक चित्र उस जमाने में लगभग दो हज़ार का बिकता था। और हर परिवार चाहता था, उनके पास डिमांड इतनी आती थी कि वो उतनी स्पीड में चित्र नहीं बना पाते थे। तो इसके लिए उन्होंने क्या किया कि एक लिथोग्राफी प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना करी और मुंबई में करी। इसके साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि प्रथम लिथोग्राफी प्रेस मुंबई में लगाई किसने? raja_ravi_verma ने। दोस्तों, उस प्रेस से क्या हुआ कि वो एक चित्र को बनाते और फिर उसका प्रिंट यानी कि उसका छापा चित्र निकाल करके वो डिमांड पूरी करने लगे। छापा चित्र निकाल के डिमांड पूरी करते थे तो वो चित्र ओरिजिनल नहीं होता था। इस कारण अब उनके चित्रों की कीमत जहाँ दो हज़ार थी वो अब दो सौ रुपये पर आ गई। अब वो हर प्रिंट को दो सौ रुपये में बेचते थे। इससे क्या होता था, जितनी डिमांड होती थी वो उतने चित्रों की पूर्ति कर पाते थे। इसको देखकर बहुत से लोगों ने लिथोग्राफी प्रेस की स्थापना कर ली और raja_ravi_verma से चित्र को दो हज़ार में खरीद कर उसकी प्रतियां निकाल करके बेचना शुरू कर दिया। अब उनके जो चित्र थे दूसरे लोग भी प्रिंटिंग प्रेस से छाप कर बेचने लगे। तो इससे क्या हुआ कि उनके जो चित्रों की कीमत थी वो दो सौ रुपये से गिरकर बीस रुपये हो गई। इसके बाद क्या हुआ कि लिथोग्राफी प्रेस की इतनी ज़्यादा वो प्रेस वहाँ पर लग गई कि अब उनके जो चित्र थे वो दो दो रुपये में बिकने लगे। और इसी बात को आधार मानकर जो हमारे कला समीक्षक आगे आएंगे, जिनको आप पढ़ोगे कभी, आनंद कुमार स्वामी जी ने raja_ravi_verma को एक फुटपाथी चित्रकार भी बोल दिया था। क्यों? क्योंकि उनके चित्र अब इतने अधिक मात्रा में छपने लगे थे कि वो रोड पर भी पड़े हुए मिल जाते थे आसानी से। तो दोस्तों, ये थी raja_ravi_verma जी के जीवन की एक महत्वपूर्ण घटना। तो दोस्तों, आशा करती हूँ आपको raja_ravi_verma और उनका चित्र समुन्द्र_का_मानमर्दन_करते_राम अच्छे से समझ आया होगा। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक करना ना भूलें, दोस्तों के साथ भी शेयर कर दें और चैनल भी सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आगे आने वाली वीडियो भी आप देख पाएँ।